मित्रों, आज यहाँ मैं पद्य शिक्षण की प्रमुख विधियों के बारे में बताऊंगा, जो कि हमेशा प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। जो कि प्रमुख प्रतियोगी परीक्षाएं हैं उनमें कई बार दंडान्वय, खंडान्वय आदि विधियां पूछी जाती हैं। यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, जिस-, जिससे कि आप आगे आने वाले वीडियो से सीधे जुड़ पाएंगे। देखें यहाँ पर पद्य शिक्षण की प्रमुख विधियां, जिनमें प्रमुख विधि है दंडान्वय विधि, जो कि पद्य शिक्षण की प्रमुख विधि मानी गई है। यहाँ दंड वाक्य का प्रतीक है। यहाँ दंड, दंड से तात्पर्य ग्रंथि सहित दंड से है। इस विधि में श्लोक का अन्वय करने का प्रयास किया जाता है। साधारण शब्दों में आप समझ लें कि दंडान्वय का मतलब है श्लोक को अन्वय से बताना और अन्वय के माध्यम से छात्रों से प्रश्न पूछना और व्याकरण संबंधी प्रश्न पूछना। यह दंडान्वय का मतलब होता है सामान्य शब्दों में। यहाँ छात्र स्वयं अथवा अध्यापक की सहायता से प्रधान वाक्य खोजता है और व्याकरण संबंधी प्रश्नों को पूछते हैं, मतलब व्याकरण संबंधी प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं। श्लोक में से कर्ता, क्रिया, कारक, अन्वय आदि को छांटने के लिए प्रश्न किए जाते हैं। श्लोक का अन्वय करने का प्रयास किया जाता है। प्रमुख चीज ये है दंडान्वय विधि की कि इसमें श्लोक का अन्वय करने का प्रयास किया जाता है और जो भी वाक्य हैं उनमें क्रिया ढूंढी जाती है, कारक आदि ढूंढे जाते हैं और प्रत्यय उपसर्ग आदि के माध्यम से बताया जाता है। जैसे कि एक उदाहरण लिया हमने, उष्ट्राणाम विवाहेषु गीतम गायन्ति गर्दभा अन्योन्यम प्रशंसन्ति अहो रूपमहो ध्वनि। इस प्रकार से देखें यहाँ पर दंडान्वय विधि में इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, जैसे कि अस्मिन् श्लोके कर्ता कः, तो इस श्लोक में कर्ता कौन है? गर्दभा, मतलब गधे इसमें कर्ता हैं। अस्मिन् श्लोके क्रियापदम किम, इसमें क्रियापद क्या है? तो गायंती, गाना क्रियापद है। अस्मिन् श्लोके कर्म किम, कर्म क्या है? तो गीत इसमें कर्म है। इस प्रकार के जो प्रश्न है वह प्रश्न यहाँ पर कारक क्रिया संबंधी प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं। अब देखें खंडान्वय विधि, तो खंडान्वय विधि में खंड खंड करके प्रश्न पूछे जाते हैं। देखें यहाँ प्रश्न व्याकरण पर आधारित ना होकर विषय के जो श्लोक है श्लोक के विषय पर आधारित होते हैं। जो श्लोक दिया हुआ है उस श्लोक में जो विषय है उस विषय पर आधारित होंगे। किसी भी प्रकार से व्याकरण के अन्य प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। अन्वय करने के लिए सर्वप्रथम प्रधान वाक्य को खोजा जाता है, उसमें प्रधान वाक्य देखा जाएगा कि क्या है, फिर उसी को आधारित करके उसका अन्वय किया जाएगा। इसमें संज्ञा, सर्वनाम आदि का ज्ञान कराने वाले प्रश्न होते हैं, जैसे किम, कथम, इस प्रकार से कई जो संज्ञा और सर्वनाम आदि का ज्ञान कराते हैं। प्रश्न पूछे जाने वाले वाक्यों का सीधा सीधा अपन समझें तो प्रश्न पूछे जाने वाले वाक्यों का प्रयोग किया जाएगा। इस विधि में छात्र सक्रिय रहते हैं, श्लोक पाठ में रुचि बढ़ती है। उसके बाद में सामूहिक शिक्षण की यह सर्वश्रेष्ठ विधि है। देखें जैसे प्रश्न क्या पूछे जाएंगे तो उस वही का वही श्लोक है सेम, तो इस विधि में इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। देखें गधे क्या कर रहे हैं, गधे गीत गा रहे हैं, डायरेक्ट प्रश्न पूछे जाते हैं खंडान्वय विधि में। कहाँ गीत गा रहे हैं तो ऊंटों के विवाह में गीत गा रहे हैं, और अन्य क्या कर रहे हैं, अन्य उनकी प्रशंसा कर रहे हैं। इस प्रकार से केवल प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यह हुई दंडान्वय और खंडान्वय विधि। अगली विधि जो एक और है गीत विधि। इसमें जो अध्यापक होता है वह गीत गा करके या अभिनय करके, नाटक आदि करके बताता है, जो अपना पाठ है वह पढ़ाता है। यह प्राथमिक स्तर के लिए उपयोगी कही गई है। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो अभी सब्सक्राइब करें, जिससे कि आप सीधे हमारे वीडियो से जुड़ पाएंगे। नमस्कार दोस्तों।